दुनिया पर मंडराया तीसरे विश्यूद का खतरा रूस ने अमेरिका से लड़ने के लिए तैयारी की पूरी रूस में करीब दो लाख सेनिकों की बंदी कर रहे पुतीन रूस यूकरेन यूद के बीच रूसी राष्टपती तीसरे विश्यूद की तैयारी में जुट गए है जी हाँ ये हम नहीं बलकि रूसी राष्टपती पुतीन के हाल या कदम इस बात की तस्दीक कर रहे है रूस के राष्टपती ने एक ऐसा फैसला लिया है जिससे यूकरेन ही नहीं बलकि उसके सयोगी देशों में भी हलचल बढ़ गई है यूकरेन की ढाल बने पश्यमी देशों के चलते मुझूदा युद लंबा खिच गया है जहां एक और रूस अकेला युद में लड़ रहा है तो वहीं यूकरेन के पीछे अमेरिका समेथ नाटो देश जुंड में रूस पर हमला वर है हाल में यूकरेन को पश्यमी देशों से मिली लंबी दूरी की मिसाईलों के रूस के अंदर तक इस्तेमाल की अटकलों के बाद से रूस भढ़का हुआ है रूसी राष्टपती कई बार पश्यमी देशों को मजूदा युद से दूर रहने की दायत दे चुके हैं मगर रूस की सभी चेतावनियों और धमकियों को दर किनार कर पश्यमी देशों ने यूकरेन को मदद पहुचाने के लिए अपनी पूरी ताकत जोक दी है ऐसे में खुद पूतीन तीसरे विश्यूद के अगास का अंदेशा जता चुके हैं माना जा रहा है कि रूसी राश्ट्पती ने इसी के मद्दे नजर बड़ा फैसला लिया है रूसी राश्ट्पती पूतीन अपने देश की सैना के अकार को एक बार फिर बढ़ाने जा रहे है पुतीन ने रूसी सैनिकों की संख्या में कई गुना इजाफा किये जाने का आदेश दिया है पुतीन के नए आदेश के मुताबिक रूसी सैना में 1,80,000 सैनिकों की बरती होगी इससे रूसी आर्वी में सक्रे जवानों की संख्या 15,00,000 हो जाएगी ऐसे में एक्टिव सैनिकों के लिहास से देखा जाए तो रूसी सैना चीन के बाद विश्व में दूसरी सबसे बड़ी सैना हो जाएगी इस इजाफे से रूस सक्रिय लड़ाकु सैनिकों के संख्या के मामले में अमेरिका और भारत से आगे निकल जाएगा और दूसरे स्थान पर आ जाएगा बता दे कि युक्रेन से युद्ध शुरू होने के बाद ये तीसरी दफा है जब पुतीन ने अपने जवानों की संख्या में बड़ोतरी की है दावा है कि रूस के इस नए फर्मान से अमेरिका ही नहीं नाटो देशों की नेंद भी उड़ गई है क्रेमलिंग की माने तो रूस में जवानों की संख्या बढ़ाने से कुल सैने कर्मी अब करिब 24 लाग हो जाएंगे पुतीन ने रूसी सशस्तर बलो की कुल संख्या को 23 लाग 80 अजार करने का अदेश दिया है इसमें 15 लाग सक्रिय सैनिक होंगे रूसी सैना में शामिल होने वाली ये नए जवान दिसंबर से ड्यूटी पर तेनाथ हो जाएंगे एक्टिव सैनिकों के मामले में दुनिया भर के देशों में रूस से आगे अब सिर्फ चीन ही है अमेरिका जैसे सुपर पावर देश को भी रूस ने बच्छार दिया है चीन के पास करीब 20 लाग एक्टिव सैने करमी है वहीं इस सूची में भारत के स्थान पर नज़द ओडाई जाए तो भारत के पास करीब 14 लाग एक्टिव सैने जवान है पूतीन के नए आदेश से जैलेंस्की के मनसूबों को भी बड़ा जटका लगा है जहां युक्रेन के सैयोगी अमेरिका समेथ नाटो देश रूस को अलग खलग करने और तोड़ने में जूटे हैं वहीं पूतीन जुकने की बजाए लगातार अपनी ताकत को बढ़ा रहे हैं पूतीन के इरादों से ये कहना मुश्किल लग रहा है कि रूस जंग को इतनी जल्दी खतम करने के मूड में है एक्टिव आर्मी की संख्या बढ़ा कर रूस पश्चिमी देशों पर अपना मनोवे ग्यानिक बढ़त बनाने की तैयारी में है माना जा रहा है कि रूस मुझूदा यूद को अभी और लंबा खीशना चाता है क्रेमलीन प्रवक्ता दिमित्री पोस्कोव ने बताया कि ये कदम पश्चिम की और से रूस के खिलाब छेड़े जारे प्रोक्सी वोर का ही नतीजा है रूस की सुरक्षा निश्चित रूप से सुनिश्चित होनी चाहिए फिलाल किसी नई लामबंदी की योजना नहीं है ऐसे में देखना काफी एहम रहेगा कि रूसी राश्पती के नए फर्मान का आने वाले दिनों में जंगी मैदान पर क्या असर देखने को मिलेगा लंबे खिष्टे यूद से तरस्त हो चुकी युकरीनी जनता के लिए भी ये खबर काफी डरावनी है